नमस्कार, स्वागत है आप सभी का दूरदर्शन उत्तराखंड के हमारे खास कार्यक्रम संजीवनी में। आपके साथ मैं हूँ सोनाली शर्मा। दर्शकों, संजीवनी में आज हम इस वक्त मौजूद हैं AIIMS ऋषिकेश में और बात करने वाले हैं AIIMS ऋषिकेश के निदेशक प्रोफेसर डॉक्टर रविकांत जी से। दर्शकों, आज का अंक इसलिए भी बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि आज हम अपने इस कार्यक्रम के जरिए आप तक जानकारी पहुंचाएंगे कि AIIMS ऋषिकेश में आप सभी के लिए क्या-क्या सुविधाएं उपलब्ध हैं। हालांकि हम कामना करते हैं कि कभी भी आपको आ, कोई भी परेशानी ना हो और आपको अस्पताल का रुख ना करना पड़े, लेकिन अगर कभी भी आपको स्वास्थ्य हानि हो तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि AIIMS ऋषिकेश में आपके लिए क्या सुविधाएं उपलब्ध हैं। साथ ही आज के इस अंक में हम डॉक्टर रविकांत जी से ये भी जानेंगे कि AIIMS में किस तरह की नवीनतम तकनीक के जरिए इलाज अब संभव है, किस तरह की नवीनतम तकनीक के जरिए ना सिर्फ उत्तराखंड बल्कि जो पड़ोसी राज्य हैं वहां से जो मरीज आते हैं उनका भी इलाज किस तरह से यहाँ पर किया जा रहा है। तो चलिए सबसे पहले स्वागत करते हैं डॉक्टर रविकांत जी का और साथ ही कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। तो डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में, आपने हमें समय दिया और आप शामिल हुए। तो सबसे पहला सवाल डॉक्टर रविकांत, जिस तरह से कोरोना की अगर हम बात करें और पूरा विश्व इस बीमारी से, महामारी से जूझ रहा है, AIIMS ऋषिकेश में कोरोना के मरीजों के लिए किस तरह की व्यवस्थाएं हैं, सुविधाएं हैं और साथ साथ प्लाज्मा थेरेपी, वेंटिलेटर्स, इन सभी चीज़ों को लेकर किस तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं?
सबसे पहले तो दर्शकों को बहुत बहुत नमस्कार। मैं चाहूँगा कि आम जनता ये बात को समझे कि कोरोना जुलाई 2022 तक रहेगा। अभी आपको डेढ़ साल और मास्क और फिज़िकल डिस्टेंस और सावधानी से लगाना है। आज के दिन में ना तो कोई स्पेशल दवाई है, ना ही कोई वैक्सीन है, इन सबको आने में कम से कम एक साल लगेगा। इस दौरान में हम लोगों के पास प्लाज्मा थेरेपी की सुविधा है, हमारे पास डेढ़ सौ से भी ज़्यादा वेंटिलेटर हैं, हमारे पास काफ़ी बेड आईसीयू के हैं, हमारे पास करीब करीब जो 960 बेड हैं उनमें से आधे जो हैं they been converted to corona care specialty. हर तरह की स्पेशलिटी है हमारे यहाँ पे, क्योंकि कोरोना काल में भी ऐसा नहीं है कि हार्ट अटैक के मरीज़ नहीं आते, कोरोना काल में भी कैंसर के मरीज़ भी आते हैं, ब्रेन स्ट्रोक भी आता है, इन सब की सुविधा हमारे यहाँ पर है। तो कोरोना काल में हम लोग अल्टीमेट जो टर्शरी केयर फैसिलिटी होनी चाहिए वो हमारे यहाँ उपलब्ध है। और एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि नॉन कोरोना मरीज़ और कोरोना मरीज़ों का एक साथ कैसे इलाज किया जाए, क्योंकि जो मरीज़ आ रहा है नॉन कोरोना वाला, हमें पता नहीं कौन कोरोना लेके आ रहा है। जिसका ऑपरेशन होना है हमें पता नहीं कि वो नॉर्मल है, कोरोना निगेटिव है या कोरोना पॉजिटिव है।
तो रेजिडेंट्स के लिए, डॉक्टर्स के लिए, नर्सेज के लिए, फैकल्टी के लिए, स्टाफ के लिए बहुत बड़ा चैलेंज टाइम है कि कैसे मरीजों की मदद करें, कैसे वो अपने परिवार को भी सुरक्षित रखें। और ये जो संतुलन है ये बहुत नाजुक संतुलन है और इसलिए अगर आम जनता नॉर्मल टाइम में मास्क लगाए, फिजिकल डिस्टेंस रखे, हम वो चेन टूट तोड़ सकते हैं जिसमें कोरोना फैलता है।
बिल्कुल, और जिस तरह से डॉक्टर साहब अब सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और ऐसे में कहीं ना कहीं अब जो आम खांसी जुकाम ऐसे मामले भी बढ़ते जाते हैं, तो कितना डिफ़िकल्ट होता है AIIMS ऋषिकेश में, क्योंकि यहाँ पर हर तरह का व्यक्ति आता है, मरीज़ आता है, तीमारदार आते हैं और अलग-अलग प्रदेश ही नहीं बाहर से भी आते हैं, तो कितना मुश्किल होता है डिफ्रेंशिएट करना, किस तरह से आप लोग अपने शुरुआत में ही लोगों को डिफ्रेंशिएट किस तरह से करते हैं?
हम लोग के लिए आज के दिन में एक ही गोल्ड स्टैंडर्ड है कि अगर R T P C R negative है on day one and day five दो बार, तब वो निगेटिव है, one R T P C R no meaning. हम लोग ज़्यादा एंटीजन पर बेस अपना डिसीजन नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
अगर हमें किसी की सर्जरी भी करनी है, हम उसको एक मान के चलते हैं कि सस्पेक्ट है कोरोना का, अगर वो लाइफ थ्रेटनिंग है तो, तो उसी रात में ऑपरेशन होगा। उस समय सब लोग अपना पीपीई पहनेंगे, मान के चलेंगे पॉजिटिव है, even though result is awaited, और इमरजेंसी में ऑपरेशन करेंगे। लेकिन जो इलेक्टिव ऑपरेशन है उनमें हम पहले डे वन और डे फाइव दो बार R T P C R करने के बाद ही कहेंगे कि नहीं भाई अब समस्या नहीं है और इसकी इलेक्टिव सर्जरी की जाए।
ओके, यानी कि पूरे एक फुल प्रूफ जो चैनल है उसी के हिसाब से आप लोग आगे बढ़ते हैं पेशेंट की बारीकी से जांच करने के बाद।
जी हाँ जी।
डॉक्टर साहब, कोरोना को लेकर आपने जानकारी दी, बात अब कैंसर की करते हैं। कैंसर अब धीरे-धीरे हिंदुस्तान में एक बेहद आम बीमारी हो चुकी है। AIIMS ऋषिकेश में कैंसर को लेकर और आपका जो डिपार्टमेंट है ऑन्कोलॉजी, वहाँ पर किस तरह की एडवांस सुविधाएं हैं जिससे लोगों को दूसरे बड़े शहरों का रुख ना करना पड़े?
उत्तराखंड ही नहीं, पूरे उत्तर भारत में one of the most advance centre for cancer is AIIMS Rishikesh. हम लोग के पास टोटल करीब करीब 25 जनरल एनेस्थीसिया के ऑपरेशन थिएटर हैं, जिनमें से मॉडुलर थिएटर भी करीब 15 हैं। उसके अलावा हम लोग के पास लोकल एनेस्थीसिया के बहुत थिएटर हैं। सर्जिकल विंग हमारी बड़ी स्ट्रांग है, जिसमें कैंसर चाहे हेड नेक का हो, चाहे ब्रेन का हो, चाहे फेस का हो, मैक्सिला का हो, चाहे चेस्ट का हो, चाहे लंग का हो, चाहे ब्रेस्ट का हो, चाहे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट हो या कहीं और यूरोलॉजिकल कैंसर हो, बोन के कैंसर हो, सभी की हमारे यहाँ पे सर्जिकल स्पेशलिटी अलग-अलग है।
जी।
एक आदमी सारे ऑपरेशन नहीं करता है।
जी।
जो कैंसर यूरिनरी ब्लैडर करता है वो सिर्फ यूरोलॉजिकल ऑपरेशन करता है।
जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का ऑपरेशन करता है वो सिर्फ वो करता है, जो ब्रेन करता है वो सिर्फ ब्रेन करता है, जो बाकी हेड नेक करता है वो सिर्फ हेड नेक करता है। तो हमारे यहाँ सर्जरी की जो विंग है कैंसर की, उसमें अलग अलग स्पेशलिटीज़ हैं, वो अपना ऑर्गन करती हैं। हमें दूसरी ज़रूरत पड़ती है कैंसर के इलाज में रेडियोथेरेपी की। ये कितना बढ़िया सेंटर है कि यहाँ पे बेस्ट दो लीनियर एक्सीलरेटर लगे हुए हैं, एक नहीं दो हैं, और दोनों लीनियर एक्सीलरेटर से हमारे पास जो मरीज़ आते हैं, उत्तराखंड का एक कोना, हिमाचल प्रदेश, नेपाल, हरियाणा और गाज़ियाबाद और पूरा वेस्टर्न यूपी, सारे मरीज़ आते हैं।
बिल्कुल।
इसमें हम लोग नेचुरली उत्तराखंड को प्रायोरिटी देते हैं, लाइफ सेविंग को प्रायोरिटी देते हैं, और हमारे पास बहुत ही एडवांस रेडियोथेरेपी सेंटर है। हमारे पास डायग्नोस्टिक के लिए न्यूक्लियर मेडिसिन, रेडियो इमेजिंग के बहुत लेटेस्ट मशीनें हैं। इसके अलावा जो थर्ड चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती है जब भी हम लोग कैंसर का इलाज करते हैं, वो है कीमोथेरेपी, जिसको हम लोग अपनी भाषा में मेडिकल ऑन्कोलॉजी कहते हैं। हमारे यहाँ पर जो ब्लड कैंसर हैं उसके स्पेशलिस्ट अलग हैं और जो सॉलिड कैंसर हैं उनके स्पेशलिस्ट अलग हैं, और सभी में स्पेशलिस्ट बिल्कुल भरे हुए हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ा ज़रूरी जो हिस्सा है जिसको हम लोग कहते हैं प्रिवेंटिव ऑन्कोलॉजी। ये कैंसर हो रहा है, बेहतर ये हो ही ना। अगर हम जनता को समझाएं कि गांव में सबसे कॉमन कैंसर क्या है, तो यूट्रस के सर्विक्स का कैंसर सबसे कॉमन है।
हम्म। हम्म।
और आज के दिन में हम लोग को ये ज्ञान है कि अगर तेरह चौदह साल में एक वैक्सीन लगवा लेंगे, दो शॉट, तो आपको ये कैंसर नहीं होगा।
हम्म।
ये यंग बॉयज़ को भी हम लोग लगवाते हैं कि ओरल कैंसर जो पीछे का है वो नहीं होगा। फिर जो ओरल कैंसर इंडिया की नंबर वन प्रॉब्लम है, उसको समझाते हैं जनता को कि अगर आप ये जो तंबाकू मुंह में रख के सो जाते हैं, ये नहीं करेंगे तो नहीं होगा। ब्रेस्ट कैंसर शहरों में नंबर एक आ गया है, तो ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस पे बहुत होता है। तो हम लोग प्रिवेंटिव ऑन्कोलॉजी पे भी बहुत चलते हैं, थेरापेटिक ऑन्कोलॉजी पे भी बहुत हैं। इस समय पर पूरे उत्तराखंड में और वेस्टर्न यूपी में किसी को दिल्ली बॉम्बे जाने की ज़रूरत नहीं है, चंडीगढ़ जाने की ज़रूरत नहीं है। सारे कैंसर का इलाज, चाहे उसमें सर्जरी की ज़रूरत हो, चाहे रोबोटिक सर्जरी की ज़रूरत हो, हम लोग क्या रोबोटिक सर्जरी करीब करीब एक हज़ार हो चुकी है। चाहे आपको किसी तरह की रेडिएशन थेरेपी की ज़रूरत हो, जिसको हम लोग किरणों से इलाज कहते हैं, चाहे आपको दवा से इलाज की ज़रूरत है, जिसको हम कीमोथेरेपी कहते हैं, चाहे प्रिवेंटिव ऑन्कोलॉजी हो, हमारे पास सारी सुविधाएं यहाँ पर हैं। इसके साथ में हम लोग ये देखते हैं दस से पंद्रह बीस परसेंट मरीज़ ऐसे आते हैं जो बिल्कुल टर्मिनल स्टेज में होते हैं, उसमें हॉस्पिस केयर की ज़रूरत होती है। तो हम लोग हॉस्पिस के ऊपर भी हाथ मिला रहे हैं एनजीओ से कि कैसे हम हॉस्पिस को मजबूत करें।
तो कैंसर की सर्वोत्तम सुविधा ऋषिकेश से 200-300 किलोमीटर तक और कोई नहीं है। ये बेस्ट सेंटर है। अब आम जनता को बॉम्बे, दिल्ली, चंडीगढ़ जाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, जो तमाम आप ये जानकारी दे रहे हैं और जिस तरह से आपने भी अभी कहा कि लोगों को दूसरे शहरों का रुख नहीं करना चाहिए, किस तरह से अवेयरनेस प्रोग्राम AIIMS ऋषिकेश चला रहा है जिससे लोगों को, हालांकि हमारे माध्यम से भी ये जानकारी जाएगी, लेकिन किस तरह से आप अपने माध्यम से ये जानकारी लोगों तक पहुंचाते हैं, अवेयरनेस किस तरह से कैंपेन AIIMS ऋषिकेश करता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जानकारी पहुंचे?
देखिए, इसके हमारे पास पाँच छः तरीके हैं। बीच बीच में कभी हम लोग अखबार में भी बात को समझाते हैं, कभी इंटरव्यू के माध्यम से, कभी किसी और माध्यम से। रेगुलरली हम लोगों का चलता है। दूसरी बात है कि हम लोग जो अब हर महीने की जो अपनी रिपोर्ट आती है कि हमने क्या किया, वो हम हर सीएमओ को भेजते हैं।
हम्म।
उसके अलावा हमारे यहाँ सोशल आउटरीच के कैंप चलते हैं और उसको कई सारे डॉक्टर्स मिलकर वहाँ पे बात भी समझाते हैं और ज़रूरत है वहीं पे इलाज भी करते हैं।
जी।
और ये पीपल कोटी, नारायण कोटी से लेकर हर धर्मावाला से लेकर बहुत जगहों पर हमारे यहाँ के सोशल आउटरीच कैंप होते हैं।
डॉक्टर साहब, हार्ट, लिवर, किडनी, ब्रेन बेहद घातक कहीं ना कहीं ये एलिमेंट्स होते हैं, इनके लिए किस तरह की सुविधाएं AIIMS ऋषिकेश में उपलब्ध हैं?
AIIMS ऋषिकेश ने डायग्नोसिस के लिए तीन बहुत ही अच्छी मशीनें लगाई हैं। दो तो हमारे पास कैथ लैब हैं, एक सिंगल प्लेन कैथ लैब है, एक डबल प्लेन कैथ लैब है, इसके अलावा एक डीएसए की मशीन है। हम लोग इनसे मालूम कर सकते हैं कि कौन सी आर्टरी कौन सी जगह पर ब्लॉक हो रही है और ये हमें एंजियोप्लास्टी से ठीक होगी या सर्जरी से ठीक होगी।
हम्म।
तो डायग्नोस्टिक मॉड्यूल हमारे यहाँ पे बहुत अच्छे हैं। हमारे पास कार्डियोलॉजी बहुत मजबूत है और कार्डियोथोरेसिक सर्जरी भी मजबूत है। कार्डियोथोरेसिक सर्जरी हमारे यहाँ पे एक और ख़ास बात है कि सबसे चैलेंजिंग होता है बच्चों की cardiothoracic surgery, cardiac surgery of small kids, उसकी भी हमारे यहाँ फैसिलिटी शुरू हुई है। और इसके लिए हमने एक ऑपरेशन थिएटर सिर्फ बच्चों की पीडियाट्रिक कार्डियक सर्जरी पे लगा रहे हैं, एक अडल्ट की कार्डियक सर्जरी पे लगा रहे हैं।
जी।
हम लोग के दो ऑपरेशन थिएटर सिर्फ ब्रेन सर्जरी के लिए हैं, जिसमें एक रेडियो इमेजिंग का एक लगा हुआ है कि आप बिल्कुल बता सकते हैं कि कहाँ पर लीजन है। अगर किसी को एपिलेप्सी का पॉइंट है तो हम वहाँ पर उसका एग्जैक्टली वो ऑपरेशन कर सकते हैं, बजाय कि बाकी जगह खलल बलल करें। तो जो नेविगेशन डिवाइसेज हैं बहुत लेटेस्ट हैं, दो इसके लिए हैं। जीआई सर्जरी का हमारे पास अलग ऑपरेशन थिएटर है, वो दो तीन जगह होता है, सर्जिकल ऑन्कोलॉजी में, जनरल सर्जरी में, जीआई सर्जरी में।
और इसकी बड़ी एडवांस फैसिलिटी उपलब्ध है। हमारी एक टीम लिवर ट्रांसप्लांट की भी शुरुआत कर रही है। जहाँ तक बाकी कैंसर्स की बात है, हर कैंसर के लिए हमारे यहाँ एक अलग ऑपरेशन थिएटर है। तो ब्रेन सर्जरी तीन तरह की हमारे यहाँ हो रही है। एक तो कैंसर का ब्रेन है, एक ट्रॉमा ब्रेन में हो गया इंजरी के मारे, रोड साइड वगैरह के मारे, और तीसरा जो है स्मॉल वेसल कोई बस्ट हो जाए उसके मारे है। तीनों पे हम लोग न्यूरो इमेजिंग से लेकर न्यूरो इंटरवेंशनल इमेजिंग से लेकर और डायरेक्ट सर्जरी से लेकर सभी चीज़ें उपलब्ध हैं।
जी। डॉक्टर साहब, हेलीपैड की बात करें तो AIIMS ऋषिकेश पहला सरकारी स्वास्थ्य संस्थान है जहां पर हेलीपैड की सुविधा उपलब्ध है और आपको इसके लिए बहुत बहुत बधाई भी। किस तरह से आने वाले समय में जो हेलीपैड की सुविधा है वो आम जनता के लिए फ़ायदेमंद रहेगी, आगे इसको लेकर किस तरह से AIIMS ऋषिकेश काम कर रहा है?
देखिए, AIIMS ऋषिकेश में एक ट्रॉमा सेंटर बनाया गया है। तो हमारे यहाँ पे ट्रॉमा की स्पेशल ट्रेनिंग है, ट्रॉमा का स्पेशल इलाज है। और ट्रॉमा पे केंद्रीय सरकार का रुख यह है, जो भी लेटेस्ट दुनिया भर में हो रहा है वो AIIMS में होना चाहिए। उसको देखते हुए जब देखा गया कि अगर एक मरीज़ आधा घंटे में आ जा रहा है तो करीब 80 परसेंट बच जाता है, वो करीब एक घंटे में आ रहा है तो 70 परसेंट बच जाता है, लेकिन अगर वो दो घंटे में आ रहा है तो 40 परसेंट बचता है। मतलब टाइम ऑफ अराइवल से सर्वाइवल लिंक्ड है। उत्तराखंड में अगर आप कहीं दूर दराज में हैं, कोई बस गिरी है, कोई चोट हुई है, लाने में नॉर्मली आठ दस घंटे लगते हैं। तो by time the survival data goes haywire. इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उस ट्रांजिट टाइम को कम करें। हम लोगों ने अपने यहाँ पर ये पूरा प्रैक्टिस करके देखा हुआ है कि जब हेलीकॉप्टर लैंड करेगा और उससे ऑपरेशन थिएटर पहुँचने तक हम आठ मिनट में मरीज़ को पहुँचा देंगे।
हम्म।
और हमारे यहाँ पे कोई भी सरकारी हेलीकॉप्टर आएगा मरीज़ लेकर, किसी का भी हेलीकॉप्टर आएगा मरीज़ लेकर, उसकी सुविधा के लिए बिल्कुल खुला हुआ है। कोई उसका साथ में रिश्तेदार भी आ सकते हैं उनके साथ में। और हम लोग हर वक्त 24 घंटे ट्रॉमा की सर्विसेज देने के लिए वचनबद्ध हैं।
बिल्कुल, ट्रॉमा की आपने बात करी, ट्रॉमा से जुड़े जो भी मामले होते हैं समय का उसमें बहुत मायने रखता है, एक एक मिनट मरीज़ के लिए बेहद कीमती रहता है। डॉक्टर साहब, ट्रॉमा सेंटर को लेकर आप जानकारी दीजिए, क्योंकि उत्तराखंड जैसा जो राज्य है, पहाड़ी क्षेत्र भी है, मैदानी क्षेत्र भी, और एक्सीडेंटल केसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो किस तरह से इक्विप्ड आपका ट्रॉमा सेंटर है और मरीज़ के लिए वहाँ पर किस तरह की सुविधाएँ हैं?
देखिए, ट्रॉमा सेंटर हमारे one of the best in world है कि कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में हमारे पास सैटेलाइट फ़ोन है, हमारे पास इंफॉर्मेशन जल्दी पहुंच सकती है इवन if आपका नेटवर्क काम नहीं कर रहा है।
हम लोग तैयार रह सकते हैं कि कौन कहाँ से आ रहा है। ऑपरेशन थिएटर हमारे यहाँ नौ सिर्फ ट्रॉमा के लिए डेडिकेटेड हैं, नौ के नौ मॉडुलर थिएटर हैं। हमारे यहाँ पूरा करीब 200 बेड टोटली ट्रॉमा और इस तरह की सर्विसेज के लिए हैं। यहाँ पे क्योंकि ट्रेनिंग का भी प्रोटोकॉल है, तो यहाँ पे जो डॉक्टर्स हैं उनका कमिटमेंट एक बहुत हाईएस्ट ऑर्डर का है कि वो पढ़ाई के लिए भी मेहनत कर रहे हैं और सबसे अच्छा क्या है दुनिया में वो सीखना भी है। तो एक ऐसी डेडिकेटेड टीम है कि चाहे कहीं का भी ट्रॉमा हो, उसके लिए हमारे पास सपोर्ट सर्विस बहुत मजबूत है। अगर खाली ब्रेन इंजरी इतनी सिग्निफिकेंट है तो ट्रॉमा सर्जन भी काम करेगा उसमें और ब्रेन सर्जन भी काम करेगा।
हम्म।
तो हम लोग को जो जिसको कहते हैं एक टीम अप्रोच है कि जिसकी ज़रूरत होगी तुरंत आके सब लोग मिलके उस मरीज़ का भला करेंगे।
छात्र छात्राओं की बात की जाए अगर, और बहुत बड़ा ऐसे ग्रुप ऑफ मैं कहती हूँ स्टूडेंट्स हैं जो AIIMS ऋषिकेश की तरफ देखते हैं और उनका सपना होता है यहाँ से अपना कोर्स पूरा करना, उनके लिए किस तरह के कोर्सेज, सुविधाएँ, फैसिलिटीज़ क्या-क्या उपलब्ध हैं AIIMS ऋषिकेश में अगर कोई यहाँ दाखिला लेना चाहता
AIIMS ऋषिकेश का मुख्य जो ध्येय है वो केंद्रीय सरकार के निर्देश के हिसाब से टर्शरी केयर ओरिएंटेड है। सेकेंडरी केयर एंड प्राइमरी केयर क्योंकि डिग्री देनी है इसलिए वो भी करना है, बट जो मेन फोकस है वो टर्शरी केयर है।
हम्म।
और क्योंकि यहाँ पे इनको हमें सिखाना है तो जो स्टूडेंट आएंगे उनको हम लोग बड़े सख्त एग्ज़ाम के बाद लेते हैं।
हम्म।
एमबीबीएस की एंट्री के लिए दिल्ली एग्ज़ाम करता है, पोस्ट ग्रेड के लिए भी वहीं से एग्ज़ाम होता है। तो जो बच्चे आ जाते हैं उनका प्राइमरी ध्येय तो पढ़ना है, लेकिन जहाँ पर मरीजों के साथ में आप काम कर रहे हैं वहाँ पे स्ट्रेस बहुत होता है।
हम्म। जी।
किस मरीज में क्या हुआ, नहीं हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ। इसलिए हम लोगों ने एंटी स्ट्रेस मेजर में स्पोर्ट्स की बहुत एक्टिविटी बनाई है। लेकिन साथ में देखा गया कि जो स्टूडेंट सीरियसली मरीज़ के साथ लगा हुआ है उसको आर्ट एंड कल्चर की भी ज़रूरत है एंटी स्ट्रेस मेजर में।
हम्म।
तो उस पर भी हम लोग रूटीन में प्रोग्राम रखते हैं कोई ना कोई आर्ट एंड कल्चर का, कि आप सर्वगुण संपन्न हो, खाली डॉक्टर ना बने, ह्यूमन भी बने। Eventually human will be more important, machine बन के ना रह जाए। तो यहाँ पे हमारे यहाँ करीब 125 एमबीबीएस के डॉक्टर अब हर साल आए रहे हैं। हमारे पास 100 नर्सिंग के स्टूडेंट हर साल आ रहे हैं। करीब पोस्ट ग्रेड में 100 स्टूडेंट हर साल आ रहे हैं। हमारे पास D M M C H वाले 50 से 60 हर साल हैं। हमारे यहाँ जो पीएचडी कर रहे हैं वो भी 100 से ज़्यादा हैं। तो एक बहुत बड़ा एकेडमिक सेंटर है, क्योंकि अपनी यूनिवर्सिटी है, अपनी डिग्री देता है, कि यहाँ पे एकेडमिक एक्सीलेंस का हम लोग का जो मोटो है वो ये है, दुनिया से सीखना है, दुनिया को सिखाना है। हम लोग किसी भी जगह विदेश से सीखने को तैयार हैं, क्या नया हो रहा है। हम लोग कोई काल्पनिक अपनी रेखा ही नहीं बनाएंगे, हमें ये नहीं पढ़ाना है, हमको ये नहीं पूछना है, हमको ये नहीं सीखना है, ऐसा नहीं है। विश्व से सीखना है, विश्व को सिखाना है। ये जो यूनिवर्सिटी की रियल डेफिनेशन है, यूनिवर्स ऐसा सिटी, उस मोटो को मानकर educational, sports, art and culture सबका समन्वय ये है कि जो यहाँ से निकले बहुत मजबूत डॉक्टर हो, लेकिन उसमें ह्यूमन एलिमेंट ज़्यादा अच्छे हों, उसमें सॉफ्ट स्किल बहुत अच्छी हो, वो सभ्य भी हो, नम्र भी हो, आ, उसका बिल्कुल गरीब आदमी से बातचीत करने का नज़रिया बहुत अच्छा हो, उसको लगना चाहिए कि एक मैं बातचीत जो कर रहा हूँ उसकी बहुत अहमियत है दुनिया में, और ये जो कम्युनिकेशन स्किल है ये भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
हम लोग के यहाँ पढ़ाई के सेंटर में बहुत जगह पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सेंटर है। हमारे पास जो लेटेस्ट, जिसको हम कहते हैं पूरा वीडियो स्क्रीन कई जगह पर है। हमारे पास ऑपरेशन थिएटर से ऑपरेशन को किसी भी जगह पे ट्रांसमिट करने की फैसिलिटी है। हम लोग सैटेलाइट के माध्यम से कहीं से कोई प्रोग्राम देख सकते हैं, दिखा सकते हैं। तो जो लेटेस्ट एजुकेशनल मॉडल हैं वो भी हैं। बट इसके अलावा एक चीज़ जो खास है AIIMS ऋषिकेश की, जो 95 परसेंट मेडिकल कॉलेज इंडिया के पास नहीं है, वह है साइमुलेशन स्किल लैब।
जी।
हम लोगों ने साइमुलेशन स्किल लैब में बहुत ही बढ़िया काम किया है। आप कोई चीज़ पहली बार कर रहे हैं तो मरीज़ के ऊपर एक्सपेरिमेंट ना करें, पहले आप स्किल लैब में सीख लें।
ओके। हम्म।
हमारे पास कैडावर भी आर्टिफिशियल हैं, हमारे पास कैडावर ऐसे भी हैं जो कंप्यूटर बेस्ड हैं। हमारे पास आपको इंजेक्शन लगाना है, दवा देनी है, उसकी भी सुविधा है कि साइमुलेशन में कैसे सिखाएं। बेबी डिलीवरी करनी है, उसका भी साइमुलेशन है। करीब करीब जो सारी ज़रूरी चीज़ें हैं उनकी साइमुलेशन लैब है। एक और सर्जिकल स्किल लैब है जहाँ सर्जिकल जो स्टेप है, पहले आप फोम और स्पंज और इन पे सीख लें, बजाय कि सीधे मरीज पे सीखें।
हम्म।
तो पूरी स्किल के ऊपर बहुत जोर है कि अगर ये स्किल नहीं है तो ये नॉलेज बेकार है।
डॉक्टर साहब, आपने कहा कि विश्व से सीखना और विश्व को सिखाना है, तो विश्व में कहाँ कहाँ पर AIIMS ऋषिकेश का कोलैबोरेशन है, किस तरह से आप अपने छात्रों को विश्व स्तरीय जो तकनीक है, नवी नवीनतम जो तकनीक है, किस तरह से एक्सपोजर कराते हैं?
हम लोगों ने पहले ट्रॉमा की एक शुरुआत की कि ट्रॉमा में हम लोगों ने देखा कि दुनिया में कहाँ कहाँ अच्छा हो रहा है।
हम्म।
तो हमने मालूम किया सिंगापुर एक अच्छी जगह है, इसराइल एक अच्छी जगह है, अमेरिका में दो सेंटर बहुत अच्छे हैं। इन तीनों के यहाँ पे हमने अपने डॉक्टर्स को भेजा और वहाँ से वो सीख के आए और यहाँ पे काम शुरू हुआ। उसके अलावा एजुकेशन के लिए हमारे एक डीनशिप ऑफ इंटरनेशनल कोऑपरेशन है। उनका काम ही है कि हम किन किन देशों के साथ में कोऑपरेशन करें।
तो उन्होंने यूनिवर्सिटी पेंसिल्वेनिया से लेकर यूनिवर्सिटी कोलोराडो से लेकर कई सारे विदेशी सेंटर से हम लोगों का कोलैबोरेशन है कि हम कैसे सीखें, चाहे वो नहीं आ सकते हैं तो वीडियो के माध्यम से क्लास ले लें, अगर आ सकते हैं तो स्टूडेंट उनके भी आएँ, उनके भी टीचर आएँ, हमारे भी स्टूडेंट टीचर वहाँ जाएँ।
हम्म।
तो करीब करीब 20-22 सेंटर से हम लोगों का कोलैबोरेशन है और एक बहुत अच्छा एक वो है जिसको हम कहेंगे कि सीखने की भी इच्छा है, सिखाने की भी इच्छा है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, टेलीमेडिसिन की अगर बात की जाए और जिस तरह से इस वक्त का माहौल है, बहुत से ऐसे लोग हैं जो जिनको थोड़ा सा डर है अस्पताल आने का और डायरेक्टली यहाँ पर आने का, तो किस तरह से उन लोगों के लिए घर बैठे AIIMS ऋषिकेश सुविधा दे रहा है जिससे वो तसल्ली से घर पर रहकर भी इलाज की जो फैसिलिटी है उसको अवेल कर सके?
हम लोग का एक पूरा अलग डिपार्टमेंट है, tele health and tele medicine department.
जी।
ये करीब तीन साल से चल रहा है, यह नया कि नहीं है।
जी।
इसमें दूर दराज के एनटीपीसी के जो प्रोजेक्ट हैं, हम लोग वहाँ भी उनको हेल्प करते हैं। किसी भी जगह पे जो भी हम लोगों से चाहता है, अगर उनके पास इंस्ट्रूमेंट है तो हम किसी भी तरह के इंस्ट्रूमेंट के साथ में कोलैबोरेट करके उनको बता सकते हैं। कोरोना टाइम में तो बहुत ही ज़्यादा रहा कि रूटीन में एक बहुत बड़े रूम में करीब 10-15 लोग बैठकर राय देते थे किसको क्या करना है, जिसको बहुत ज़रूरी होता था उसको बुला भी लेते थे, और जिसको सिर्फ दवाई की अल्ट्रेशन है कि नहीं अब ढाई मिलीग्राम की जगह पाँच मिलीग्राम करनी है, साढ़े सात मिलीग्राम की जगह ढाई मिलीग्राम करनी है, वो उस पर बता भी देते थे। तो दोनों तरह की सुविधाएं रहीं, बात सुनने का भी रहा, समझाने का भी रहा, और जिसको ज़रूरी है बुलाना उसको वो भी रहा। एक बहुत मजबूत डिपार्टमेंट है जिसका दूर दराज से लगातार लिंक है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, AIIMS की अब ओपीडी ओपन हो चुकी है, तो क्या लोगों को आप कहना चाहेंगे, क्योंकि समय ऐसा है और बहुत लोग डरते हैं आने के लिए, लेकिन अब जिस तरह से आपने ओपीडीज लगभग सभी खोल चुके हैं आप लोग, तो किस तरह से लोगों को आप कहना चाहेंगे कि इलाज के लिए आप पहुंचिए और अब जो कोरोना का जो आइसोलेशन और वो जो तमाम चीज़ें हैं वो सेपरेट हैं, डर ना हो जिससे लोगों को, क्या कहेंगे आप?
एक्चुअली AIIMS ऋषिकेश एक अनोखा ऐसा अस्पताल है उत्तराखंड और इस एरिया में जो पूरी तरह क्लाइमेट कंट्रोल्ड है, air condition in summer, air heated in winter. इसकी सुविधाएं इतनी अच्छी हैं, लेकिन जो कोरोना काल है उसमें डर ये है कि आप बीमार ना हो जाएं पहली बात, और आप बीमार कर ना दें, और दोनों चीज़ों की चिंता है।
हम्म।
तो हम लोग का ये कहना है जिसका इलाज टेली मेडिसिन से हो सकता है वो टेली मेडिसिन से इलाज कराए, जिसका इलाज यहाँ पे कंसल्टेशन ज़रूरी है वो बिल्कुल आए, कंसल्टेशन कराए।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, AIIMS ऋषिकेश को विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सुविधाओं से लैस करना कहीं ना कहीं आपकी प्राथमिकता है। भविष्य में हम AIIMS में और किस तरह की एडवांसमेंट देख सकते हैं, आपका इस ओर किस तरह से विजन है आने वाले सालों के लिए?
देखिए, हम लोग इस समय एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारी कम से कम 500 पीजी सीट और बढ़ेंगी। हम लोग के अभी 200 फैकल्टी और बढ़ेंगे। ये जो है, इसके अलावा हम लोग का लॉन्ग टर्म में एम है कि अभी करीब करीब हम लोग साढ़े नौ सौ साठ बेड पे हैं, जो कभी कभी ओवरफ्लो करके एक हज़ार बेड क्रॉस कर जाता है। ये हम लोग बढ़ा के तीन हज़ार बेड करेंगे। इन सब चीज़ों को करने के लिए हमें ज़रूरी है कि 200 एकड़ और ज़मीन की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि रात में सीनियर डॉक्टर पाँच मिनट में आके आपको देख ले, तो उसका घर कहीं आसपास ही होना चाहिए, वरना वो देख नहीं पाएगा। अगर वो ड्राइविंग करके एक घंटे में आएगा तो एक घंटा टाइम लगेगा।
जी।
ये जो एक्सपर्टीज़ है, एक्सपर्टीज़ फैसिलिटी के ऊपर डिपेंडेंट है, और ये बहुत ज़रूरी है बात को सोचना कि हम लोग चाहते हैं रात में तुरंत कोई सीनियर आए, फट से देख ले, अच्छा इलाज करे।
हम्म।
उस सीनियर को भी उतनी सुविधा देनी पड़ेगी और उतने एडवांस सेंटर भी बनाने पड़ेंगे जो उसको चाहिए। तो हम लोग advance liver centre, advance transplant centre, advance eye का centre, advance cardiac centre, advance neuro sciences centre, ये सब बना रहे हैं। ये हमारे अप्रूव भी हैं इनमें। अब इनको बनाने के लिए जगह भी चाहिए और बाकी हम लोग को जिसको कहिए मैन पावर भी चाहिए। ये हम लोग क्या अप्रूव हो चुका है, थोड़ा आ रहा है धीरे धीरे, टाइम लगेगा, हो जाएगा जल्दी। बट ये मान के चलें कि इसके अलावा हम लोग की जो विज़न में किए है कि क्या हम भवालिया कहीं पर सेकंड कैंपस बना सकते हैं जिससे कि कुमायूं की सेवा वहीं पे हो सके। तो हम लोग कुमायूं और गढ़वाल दोनों के लिए बिल्कुल कमिटेड हैं और आम अस्पताल नहीं बनाना चाहते हैं, वर्ल्ड क्लास अस्पताल बनाना चाहते हैं। इस अस्पताल को 3000 बेड तक ले जाते हुए, इस अस्पताल का एक सैटेलाइट कैंपस खोलते हुए, दूर दराज गाँव में उनके घर के बाहर हम कैसे सेवा दे सकें वो विचार रखते हुए, साथ में यहाँ पर आपको किसी भी चीज़ के लिए जिनेवा या न्यूयॉर्क जाने की ज़रूरत ना पड़े, इस तरह की फैसिलिटी रखते हुए एक पूरा 360 डिग्री का डेवलपमेंट चाहिए और हम लोगों का यही फोकस है। और मेरा कहना है कि इसमें हम लोग करीब करीब बहुत कुछ सक्सेसफुल हुए हैं। इसको देखते हुए कि एक टर्शरी केयर का एक मजबूत सेंटर बन रहा है, आम जनता को अब अगर उनके पास पैसा नहीं है, AIIMS ऋषिकेश उनके साथ में, उनको पैसे की चिंता नहीं करनी है अगर वो गरीब हैं, और किसी भी गरीब का हम लोग फ्री इलाज करेंगे। आयुष्मान कार्ड है तब भी करेंगे, और गरीब अगर ऐसा है उसका आयुष्मान कार्ड नहीं तब भी करेंगे। तो पूरी तरह प्रो पुअर एटीट्यूड है, लेकिन साइंटिफिक बैंड ऑफ माइंड में हमको अमेरिका और हांगकांग और टोक्यो से पीछे नहीं रहना है, हमको यूरोप से पीछे नहीं रहना है। ये भी एक कटिंग एज टेक्नोलॉजी की ओर हमें देखना है।
और इसको हम लोग पूरा करने के लिए कमिटेड हैं।
बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आपने कही डॉक्टर रविकांत जी, और बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें समय दिया और हमारे माध्यम से आपने जनता को ये जानकारी दी कि AIIMS ऋषिकेश में कौन-कौन सी सुविधाएं उपलब्ध हैं और अब उन्हें दूसरे बड़े शहरों और दूसरे देश का रुख ना करते हुए AIIMS ऋषिकेश में अगर उनको स्वास्थ्य हानि हो तो ज़रूर AIIMS ऋषिकेश पहुँचे।
बिल्कुल,
तो शुक्रिया आपका एक बार फिर।
धन्यवाद।
तो संजीवनी का ये अंक आपको ज़रूर पसंद आया होगा और हम उम्मीद करते हैं कि जो जानकारी यहाँ पर आज डॉक्टर रविकांत ने आप सभी के साथ साझा की है उसके ज़रिए आपको कहीं ना कहीं ये अब मालूम हो चुका है कि AIIMS ऋषिकेश में आपके लिए कौन-कौन सी सुविधाएं हैं, किस किस तरह के जटिल ऑपरेशन यहाँ पर किए जा रहे हैं, किस किस तरह की यहाँ पर लेटेस्ट नवीनतम तकनीक यहाँ पर इलाज के लिए मौजूद है। फिलहाल इस कार्यक्रम में मेरे साथ इतना ही। देखते रहिए दूरदर्शन उत्तराखंड। नमस्कार।